हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पाली जिल्ले में नीजी बस अनियंत्रित होकर पल्टी पाली जिल्ले के राश्ट्रिय राजमाक 162 पर बीती देर रातरी को भीनमाल से जैपूर जा रही दशमेश ट्रैवल की बस किरवा के निकट सेटिंग फेल होने के कारण पल्टी खा गई इस दुरघटना में बस में सवार 12 यात्री घायल हुए है जीने उपचार के लिए एंबुलन्स के जरिए बांगर अस्पताल में भरती करवाया गया है तीन गंबिन रुप से घायलों को उपचार के लिए जैपूर भेजा गया है गुडा एंबला ठाना पुलिस मामले की जाश कर रही है श्रवन सिंग, नरेष विश्नू, दिनेश राजेंद्र राकेश इंद्र सिंग, राम पाल, उशा नीना पत्नी, रमेश मीना निवासी करोली, खांचन पुत्र, सावरीया सेंड निवासी हरियाना, डेशराष पुत्र, निर्मर यादव, निवासी जैपूर गायल हुए है काँ से केड़ा है जा रहे थे जैपुर जा रहे थे बिन्माल से जैपुर जा रहे थे खीरवा के बार एक्शिडेंट का हुआ बस बंदी का गई किरिवा के पास 10 पेश बस चर्वल से जो असुंतिल दोकर रोड से निच्छी पंदी का गई जिसे मजरू एक्शिडेंट होगर गाहलोगर अस्पिताल पहुंचे हैं कितने गाहला है करीब दस मजरू पहुंच चुके हैं बस बंदी पाली से जागरू टीनी की रिपोट